आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे बोला है Mercury is purified by. So इन्होंने क्या बोला कि मर्क्यूरी जो है उसको आप प्योरीफिकेशन हम कैसे करते हैं, उसका रिफाइनिंग हम कैसे करते हैं। सो मर्क्यूरी की जो रिफाइनिंग है वो डिस्टिलेशन प्रोसेस से होती है एंड डिस्टिलेशन प्रोसेस जो है ये बेसिकली उन मेटल्स के लिए होता है जिनका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ही कम होता है, जैसे कि मर्क्यूरी। मर्क्यूरी का बॉइलिंग पॉइंट बाकी मेटल्स के कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है, जिसके कारण क्या होता है कि अगर हम इस डिस्टिलेशन प्रोसेस में हम क्या करते हैं, हमारे पास एक कंटेनर होता है जिसमें हमारा मर्क्यूरी फिल्ड रहता है जो कि इम्प्योर होता है। Okay, this is impure ore है ये। तो हम क्या करते हैं, इसको हीट करते हैं। हीट करने से क्या होता है कि मर्क्यूरी जो है वो वेपराइज हो जाता है। ओके, वेपर्स बन जाते हैं। अभी वेपर्स जो हैं इन वेपर्स को कलेक्ट कर लिया जाता है, collected and they are kept in another vessel. Okay, यहाँ पर जो हमें वेपर से कनेक्ट कर, वेपर से कलेक्ट करके जो मर्क्यूरी मिलता है वो प्योर होता है। अब ये प्योर क्यों होता है? क्योंकि मर्क्यूरी का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो बहुत ही कम होता है। Boiling point is very less. तो मर्क्यूरी बहुत ही जल्दी वेपराइज हो जाता है, बट उसके साथ जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो वेपराइज नहीं हो पाती और वेपराइज ना होने के कारण इम्प्योरिटी यहीं पे छूट जाती हैं और जो मर्क्यूरी, जो प्योर मर्क्यूरी है वो हम कलेक्ट कर लेते हैं वेपर्स के through. Okay, so this is distillation process and ये क्यों यूज़ किया जाता है? क्योंकि मर्क्यूरी का बॉइलिंग पॉइंट बहुत ही कम होता है। सो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? B, distillation.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।